नमस्कार, ABNN Newsmap का बहुत-बहुत स्वागत और मैं हूँ सुरेज जा, घर घर राशन पहुचाने का मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है, हाला कि केन की तरफ से अर्विन केज जीवाल को कि इस योजना पर ब्रेक लगा दी गई है, लेकिन अर्विन केज जीवाल है कि उन इसी पर बीजेपी ने भी अब अर्विन केज जीवाल घेरना शुरू कर दिया है, भाजपा नेताओ कहना है, खासका रविश अंगर परशाद का, कि जब दिल्ली के अंदर जो करोना की जो महामारी थी, उसमें जो हालात थे, उससे निपटने के लिए अर्विन केज जीव मिशन जी बड़ा एक टॉपिक ऐसा खड़ा हो गया है, घर कर राशन पहुचाने का मामला, केन सरकार ने कहा कि हम आपको इसकी परमिशन नहीं देंगे, लेकि अर्विन केज जीवाल ने जिद पकड़ाखे कि नहीं हम इसको लागू करवा कर रहेंगे, अब सवाल ये खड पहुचाना चाहते हैं, तो कहीं ना कि उनकी मंशा पर सवाले निशान तो जरू खड़ा होता है, जी, इसमें लीगल एंगल भे देखा जाए, तो LG को, जो और LG ने रिजेक्ट किया हुआ है, इसकी जो भी क्वेसिंग होगी, वो हाई कोट के फिरू हो सकती है, और मामला को प्रिटिकल एंगल देखा जाए, तो हर चीजों में केजरिवाल जी पॉलिटिक्स करते हैं, ये जगजाहिर बात है, और इनको डेली को एक पॉलिटिकल मिसन बना लिया है, इनोंने, कि अपने आपको लॉंच करना है, तो अन्ना हजारे जी के मॉमेंट से लॉंच किया, औ और नेक्स्ट लॉंचिंग करना है, तो डेली को लॉंचिंग पैड बना दो, लॉंचिंग पैड में डेली की जनता कोविड में पिस गई इस बार, जो सबने देखा है, उस वक्त रासन की जरूरत थी लोगों को, तो सायद ये उस वक्त लॉंच किया होता, उस वकत यदि इन्होंने बिना इतना आडंबर किया, इसको हर वेक्ती तक पहुंचाते हैं, जिनकी जोरत थी उनको देते हैं, तो साइद ये आज प्राब्लम नहीं होती हैं, लेकिन इन्होंने इसको एक पॉलिटिकल एजन्डा बना कर, इसको अपनी पॉलिटिकल महत्वा कांशा को पूर और उनको ये कहके कि मैं मुफ्त में रासन दूँगा, कुछ लोगों को बढ़ जाएगा रासन, साइद और ये रासन का स्कीम इन्होंने लाया, इसी वज़े से इसमें दो टेक्निकल प्राब्लम्स थी, जिसकी वज़े से लेटिन गवर्नर डेली के जो हैं, उन्होंने इस को रोका, इसका दो रीजन इन्होंने दिया, पहला, प्रायर अप्रूवल जो है, सेंट्रल गौर्मनेंट से इस स्कीम को लांच करने के लिए नहीं लिया गया था, जो कि डेली गौर्मनेंट को लेना जरूरी था, और इस गौर्मनेंट, सेंट्रल गौर्मनेंट ने इस स् दूसरी जो एक common सी understanding की बात है इन्होंने एक उसका ले आउट नहीं दिया है कि हम किस तरह से रासन पहुंचाएंगे आप दी रासन को डिस्ट्रिबूट करना चाह रहे थे रासनिंग स्कीम है 97 लैक यहां पर कार्ड होल्डर है रासन कार्ड होल्डर है डेली में आप अभी कि दिया रासन देना चाहते थे तो उनको ही एक बहुतर तरीके से बहुतर मोनिटरिंग के साथ आप डिस्ट्रिबूट कर सकते थे साथ वो 70% पॉपलेशन तक पहुंच जाती क्योंकि डेली की बहुत जादा पॉपलेशन नहीं है 70 लैक तो अल्रेडी कार्ड होल्डर्स है तो रिमेनिंग बहुत कम बच जाते हैं जिनको की रासन की जोरत होगी और जिनको जोरत थी आपने जब लोग पलायन कर रहे थे दिली से पहली कोविड में भी हमने देखा मास लेबल पे लोग पलायन कर गए डेली से और डेली गॉर्मेंट ने उनको कोई खास सुविदा नहीं दी और कियोस फैलाते रहे जब इस्तिती बच से बत्तर हो गई तब इन्होंने रहत कुछ प्रोवाइड करना स्टार्ट किया वो भी अंडर प्रेसर और इसके बाद इस बार भी किसी भी तरह की कोई स्टार्ट में लॉंच नहीं की इसका मतलब सिंपल सा यही है कि इ तब जब लोग बहुत ही परिसान होते हैं परिसानी के हालात में वो इसको सेंटिमेंट को इनकैस करना चाहते हैं जो आज की डेली की जनता कम से कम इस चीज को अच्छे से समझती है क्योंकि मैं बिंग एडवोकेट मैं कई सारे स्कीम को एडवोकेट के लिए भी इन्होंन कि इन्होंने एक पॉलिटिक्स की तरह वोट बैंक की तरह उनको एडवोकेट को भी देखना स्टार्ट किया है जिसमें वो उनहीं एडवोकेट को रिलीव देना चाहते हैं जिनका यहां पे वोटर आइडियो जबकि आप डेली बार कॉंसिल के रिइस्टर्ड हैं यह नेचुरल सा कॉंसेप्ट है लेकिन वो टेक्निकल कॉंसेप्ट को ना लेके वो वोटिंग कॉंसेप्ट को ज्यादा पिक करते हैं तो इससे इनकी हर वर्क से मुझे यही लगता है कि यह पॉलिटिकली मोटिवेटेड जादा हैं बलकि जबकि इनको एक किसी भी जरू थी तो उसमें आपने घर-घर क्यों नहीं मोहिया कराया बिल्कुल लास्ट में लास्ट कोवीड फर्स्ट राउंड में जो कोवीड थी उसमें इन्होंने जो ऑक्सिजन वगरे की स्कीम लांच की थी क्योंकि कोवीड पैसेंट्स की संख्या कम थी और वो भी उन्हों और ऑक्सिजन पहुंचाया जाए, मोनिटरिंग किया जाए और लोगों को घर में कनफाइंट करके ट्रीट किया जाए ना कि हॉस्पिटल्स में नंबर लगाके और हॉस्पिटल्स के गेट में दम तोडने के लिए मजबूर किया जाए तो ये बहुत ही डेली की पब्लिक क करना चाहूंगा कि वो वेलफेरनेस को काइंडनेस को अपने पॉलिटिक्स में लाए ना कि पॉलिटिक्स को हाभी होने दें बहुत भाए ये थे कानून के जांत का हमित कौमिश्या जो हमारे साथ बाकचीत कहते केरण पर सार राहूल के साथ सुरेज ज़्ा एबी अन दिल्य